दिये एरियर को लेकर सचिवाले करमचारियों में अभी भी नाराजगी है सचिवाले के सभी संगठनों से डिमांड चार्ट मांगा गया है मुखे सचिव से सचिवाले करमचारी महासंग की बैठक होगी सीम के स्वस्त होने के बाद अगले दोर में मुख्य मंत्री से मीटिंग की जाएगी सचीवाले करमचारी महासंग ने एक बैठे की जिसमें महासंग के अध्यक संजीव शर्मा ने कहा कि ना हम डरे हैं और ना ही जुके है मुख्य मंत्री के स्वस्त होने के बाद दो तीन दिन में अगर मीटिंग नहीं हुई तो जर्नल हाउस बुलाने पर विचार किया जाएगा मुख्य सची के समक्स अपनी सभी मांगे रखी जाएंगी और ये पहला मोका है जब सची वाले करमचारियों के खिलाफ विशेश अधिकार खनन नोटिस दिया गया है यह आम बैठक थी रुटीन बैठक थी हमारी और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा सत्रा अगस्त को सेप्टेंबर को एक जनरल ओस होना था लेकिन हमें सोला अगस्त को सोला सेप्टेंबर को बला दिया गया और हमसे कहा गया कि आपको विदिन सेवन डेज जो है मानिनी मुख्यमंत्री बार्तक लिए बलाने वाले हैं तो उसको द्रिष्टी गत रखते होए हमने अपना जो प्रस्तावित जनरल ओस्ता वो पोस्ट पॉन कर दिया था और हमें जैसे कि कहा गया था कि एक वीक कमे टाइम दिये गया था उसके बाद हमें फिर 16 सेप्टेंबर को कॉल आती है सेक्रेटी टू सीम की कि मानिनी मुख्यमंत्री की त्वियत खराब होगी है कुछ तो आप पार्तक लिए आ सकते हैं मुझे उन्होंने अफ्राइज किय खरा था है कि फिर हमारी 21 ज्सतारी को वर्ता हुई क्यूंकि मनें 23 को फिर से जनरल लोस रख था ता तो 2021 को व्हारी विस्तार पूरवक सच्चीव मुख्यमंत्री आदरिन श्रीरय आकेश कमर्जी से वर्ता हुई उसमें हमारी पहली जो हमारी जो मांग थी वो यही थी कि हमारे खिलाप जो प्रिविलेज मोशन और मेमो दिये गए हैं उसको वापस लिया जाए उसके बाद हमारी जो मुख्य मांगे थी जैसे की डिये की तीन किस्ते देना एरियर देना नए पेस्किल का एरियर देना और डिये की जो एक 17-2022 से हमारे जो 21 महीने का एरियर है उसको रिलीज करना ततो और अन्य मांगे थी जैसे की सेक्रेट आल् Lagos सेक्रेट पे जो भी सेक्रेट आलाउंस मिल रहा है गौवर्णर ऑऊंस को मिंशन को लोका युकता को उसको सेक्रेट पे दिया जाए इसी तरह अन्य की मांगे थी, contract की थी, जो contract और outsource की थी, इन पर चर्चा हुई, तो इन सारी बातों को लेके हमें अश्वस्त किये गया, Secretary, S.A.D. और Secretary to CM कमर जी के द्वारा, कि ये सारी बात जो है, मानिनी मुख्यमंत्री की द्यान में लाएंगी, अब जैसे कि मानिनी सच्ची वाले का जो ये अंदोलन्ता ये खतम हो गया है, या सच्ची वाले के जो करमचारी लोग हैं, ये डर गे हैं, या ये जुग गे हैं, आखिर क्या वज़ा है, कि ना तो आपकी तरह से कोई statement आ रही है, तो इसलिए मैं आपके बाद्यम से कह देना चाहता हूँ, ना ना ही सच्ची वाले करमचारी डरा है, ना ही सच्ची वाले का करमचारी पिका है, ये जो हमने अभी एक तरह से स्थगित किया है, इसके दो कारणे, पहला कारण, एक तो हमारी वारता चल रही है, कल भी हमारी कमर साहब से बात हुई, कमर साहब ने कहा है कि आप अपने अप पर रुंद श्क है गवारा की अफनी मंतली मसहां्ट कोने सब्सक्राइए गवारता ही है। तो हमारे आज जो मिटिंग थी, हमारी इसी पर चच्चा हुई है, अब हमने यह निरने लिया है, कि भी ठीक है, अगर मुखे सची के साथ हमारी वारता हो जाती है, बहुत जल्द, यानि कि तीस या पहली को, तो ठीक है, और नंबर दो, जैसे ही, अगर माने नी मुख्य मंत् प्रशासन नहीं करेंगे क्योंकि अगर मारी मांगे हमारा क्या है मैंन तो यह है कि यह कि तो जो प्रिविलेज मोशन आया है यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि इस चीवाले कि आप पूरे माचल परदेश की के हत्यास में पहली बार हुआ है कि जब चुने हुए कर्मचारी निताओं के अगेंस जो है प्रिविलेज मोशन आया है दूसरा जो हमारे अगेंस जो है मेमो इशू है अभी हमें पता चला है आज ही निउस पेपर के माद्यम से कि सच्चिवाले प्रशासन ने उसमें फिर से मेरे ख्याल से 15 दिन का टाइम और लिया है क्योंकि पिदान प्रशान जो हमारी वारता भी शुरू होगी है तो अब हम देखते हैं कि इसमें क्या आगे निकल के आता है जो भी होगा हो आज अपनी बैठक में निर्णे ले लिया है पांचों एस्टेशन की मेरी द्यक्षा यहां ऑफसर एस्टेशन की गीता में हैं और यहां पर हमारे प्राइबट सेक्टरी के तुलसी जी हैं और अमर जी हैं ड्राइबर एस्टेशन के क्लास फूर एस्टेशन के अपने टेक राम जी हैं तो हमने सबने यह निर्णे लिया है कि अगर हमारे को जब मानेनी मुख्य मंतरी अपना पद ग्रेंड कर लेंगे स्वास्तों के यह आ उसके बाद शायद यह वहां पर जाना था लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि मारे को समचार पत्र के मादेम से आज पता चला है कि सच्चिवाले प्रशासन ने इसमें और वक्त मांगा है कर दो कर दो